नमस्ते गुरुजी इसके कपड़ों के एक्सपोर्ट का बिजनस पूरी तरह से ठप हो गया इसलिए यहां सब को छोड़कर विदेश में सेटल होना चाहता है मेरे बेटी की हालत देखी इसकी मंगनी के दिन ही इसके साथ एक हाथसा हो गया और उस एक्सिडन की वज़े से आप ये चल फिर नहीं सकती इनकी बड़ी बेटी ने भी अपने माबाब के विरुद दुचा कर दूसरी जाती के लड़के से व्याक कर लिया और अपना घर बसा लिया शादी के बाद उनके घर में तो बच्चे हुएं लेकिन एक फ्लाइट क्राश में पति पत्नी की जान चली गई तब से लेकर अब तक मुसीबत हमारा पीछा ही नहीं छोड़ रही है गुरुजी कुल देवी के श्राप की वज़ा से तुमारे परिवार के साथ ऐसी घटनाय घट रही है जहां तक मुझे है याद है गुरुजी हम कभी भी अपने कुल देवी के मंदिर नहीं गए इंसान पैसा कमाने के लालच में बस भागते रहता है और गाव की कुल देवी को भूल जाता है तुम लोगों ने वही गलती की है पर गुरुजी हम पूजा पाट तो करते ही है फिर ऐसा क्यों हुआ प्रति दिन पूजा पाट करना ज़रूरी नहीं है परन्तु वर्ष में एक बार कुल देवी की पूजा होनी ही चाहिए तुमारे पूर्वजों से ये पूजा होती आई है और गाव में सिर्फ कुल देवी ही नहीं बलकि तुमारे पित्र देवता भी है जो भगवान को नहीं मानते उनके भी कुल देवता होते हैं बेटी जिस प्रकार तुम लोगों के शरीर में तुमारे पूर्वजों का खून दोड़ रहा है उसी प्रकार कुल देवी के मंदिर में भी तुमारे पूर्वजों के शक्ती है अब आप ही बताईए हामें क्या करना चाहिए तुमारे परिवार के हर सरस्य को दो दिन गाव में रहकर नवरात्री में देवी के सामने दिये जलाने होंगे और धुर्गाष्टमी के दिन पूजा करनी होगी तो सारे संकट दूर हो जाएंगे इस पूजा में उन दू बच्चों को भी लाना होगा गुरुजी बिल्कुल लाना है तुमने अपना मानो या ना मानो फून तो आपका ही है न वो आएंगे तभी आपके पूजा संपन्न होगी समस्या का समाधान होगा वो बच्चे कहां और किसके साथ रहते हैं पता है यह मैनेजर ही उनके टच में यही जानते हैं कि बच्चे कहां है वो दोनों बच्चे एक बड़े आउडिटर के साथ रहते हैं आउडिटर का जो गोद लिया हुआ बेटा है वो 24 घंटे उन बच्चों की देखरेक करता है और वो बच्चे आपसे ज्यादा प्रापटी के वारिस है अगर फैसला मेरे हक में नहीं आया तो तेरे दोनों बच्चे जान से जाएंगे अगर बच्चों को खरोच भी आई तो अच्छी तरह समझ लो बहुत बुरा होगा पुलिस के दम पे इतना उचल रहा है क्या तेरी पुलिस भी यहां तक नहीं पहुत सकती तेरे बच्चों के साथ साथ इस कूल के 40 बच्चे और दो टीचर भी मारे जाएंगे है सारे बच्चंचों से आएं और तुम दोने यहां पर अस्र हो दर नहीं लगता क्या नहीं लगता क्यों तुम्हें यहां पर वछाने क्या दापने हां आने दे उससे वी उनाइए यो जने बोट बवड़ु निय हो वड़ दे करता रित काृष ho प्लूडु है यह है है यह ही लो प्लूब प्लूडस लड़ू को यह है है जल टेकत के बच्च्छ की जाना पा है अज़ी मेरे बास पहो चल्दी पास चलागे पाउट पास चला टेक झाल! कि को पाल! अजय को अजय को आज़ चुछ! कि अजय तेखा है! नपका अजय अजो पाल! आजय को आज़ू! मत अजय को अजय को आज़ीं, वाल-जय को एंज़ु है! सब चराई प्रीज कर्यों प्रीज कर्यों हुआ जाँ थेखिए आप और मैं आप इसलिए आप ओप आता अको, जो सहु siगा! आ ये कर दो! फफोब में ये को! क्वार। नञए कर दो में पमें यफ तुट याओ कर दो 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 साहब वैसला सुनाने की जरूरत नहीं है मैं सजा दे चुका हूं अल्दे चिल्रन आर सेफ तांक्यू मिस्टर पाणियन ये दिखे माँ मैंने बहुत सारे घडूने इस पेसे ये अच्छा है गाहितरी ये घर जैसा तो नहीं पूरे राजमहल जैसा लग रहा है राजमहल जैसा नहीं राजमहल ही है मां वेट्या पूर राजमहल इस घर में बहुत सी मिस्टरीज होंगी अब मिस्टरी काया जानने के लिए तुम रात में ही मत निकल जाना हम अब आजिल मेरे चरो कर बहँ जील रहे है है अब मेल इतना बयान्छ लेग रहा है आम्य PROF प्रफ़ाइब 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 तो वहां मैं आप पेट पर गुड़ गुड़ाइब लगती है लेकिन तुम लोगों ने मेरा डबन एलडी कर दिया वाट लगा के फूट लिये खुछ नहीं तो सिंगल पटी रोड करीद देते गल्ती से अगर वहां में बहल गारी आ जाती तो मैं उससे टोल वसूल करता जिससे इस गरिब का सीपी निकलता यानि कि चाय पानी तुमने वि फैमली के लिए ये घर बिल्कुल ठीक है मेरे हिसाब से हमें से बहतर घर नहीं मिल सकता एक और खास बात पता क्या है इस राजमेहल से हमारी कुल देवी का मंदर सर्फ पांच किलोमेटर दूर है इसमें ऑप्शन दिया है या तो हम इसे रेंट पर ले या इसे हम खरीद ल हूं चंदा पास साल पहले काम करती थी और मैंने उसे नहीं भगाया वो खुद चंदू के साथ भाग गई है लूंगी और कच्छा लेके भागी है मेरा वो क्या बगबास कर रहा है यह हमारे महल को किराय पर लेने आये हैं तहां से पकड़ लाए यह हमारे इस अलिशान महल के मालिक है इनका नाम है ओटीप यह ओनर है अगया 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 मैं बताना भूल गया दोलों तरफ बड़े-बड़े कमरे हैं एक कमरे से दूसरे कमरे में रूमिंग लगती है आप चाहिए खेलो, खुदो, नाचो, गाओ, रील बनाओ, कोई फरक नी पड़ता लेकिन साउथ की तरफ जाके मत नाचना क्यों वहाँ तेरी सास रहती है मेरी सास तो वहा नहीं रहती है लेकिन अगर तू आ गया तो तेरी सास से बंदो जाएगी काम किया लेकिन कानिया था इसलिए इसलिए साउथ का काम करना भूल गया अगर तू वहाँ जाएगा ना तेरे सर पे छट गिरेगी आदीग है जाओ जाओ तुम लोगी काने हो क्या उदर नहीं इदर इदर जाना है कितने लोग है इनके रखना पड़ेगा एकाद कमना हो जा यह सीधा जाके राइट लेना पूरा धलान है एक बार धक्का देदो वो खुदी पहुच जाएगी पता करो वो बच्चे कहा तक मौच जाए यह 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 आ जो बच्चे मुझे भी उतारों वाँ आँ बैशन सक्सेस्फुल लेट्स गो यह बैक ज नमस्ते माजी नमस्ते कर तो यह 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 इनका रख्माला मेरी बास सुनो जाके ना नानी के हाथ चूंड़ो नानी अब बिल्कुल हमारी ममा जैसे दिख रही हो हमेशा आपको फोटो में देखा था आज पहली बार सामने से देख रहे हूं ममा सुभे उटके पहले आपकी ही फोटो देखती थी नानी ठीके दूर आटो मैं मंदिर जाने के लिए देर हो रहे हैं ज्यादा मसका मत लगाओ नाना मामा नानी बोलके पास आने की जरूरत नहीं है मामा आचे-बुचे कि यह थोड़ा दूरी रखना चाहिए मामा यह हमें दूर क्यूं कर रहे हैं क्यूंकि यह सब लोग काटून हैं अरे इंको इंग्णोर मारों हम लोग मसें करेंगे आजओ क्या एंच कि मारों को सोच समझ के देना हमारे कमरों के आज पास दिया न तो देख लेना मिरको एमके नीस समझ रहा है बतला माली को नोकर समझ रहा यह लठ्था एटिट्टूड मेरा होना चाहिए बच्चों के साथ कोई तो लोचा है पता करूंगा करके रहूंगा करके रहूंगा करके रहूंगा पहले ले फिर राइट अगर समझ में ने आ रहा तो बोल लोकेशन पेज़ दू इसको मैंने चोर बजार भी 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 मांगते देखा है कहां देखा है मंदीर के बाहर या स्टेशन पे अरे आत्र लगा आया रहा बया तो यह बीडी भी बीडी यह क्या बीन बुलाया बाराती बलता है मुझे मैं दूला हूं और सुहाग राह भी फ्रीफंट का बाराती है अब इसी घर का मेंबर हुब है अट चलो महल में खेलने को खेलोना मिल गया है सुन आ बोल यहां तु किसी को भी बातली में उतार सकता है लेकिन मैं खुद बातली हूं मुझे कही से उतारेगा चल सच का पिट एक बाद बता तु का को इस हौल में घुम रहे वे ओनर वही तो ओनर को नहीं का अरे होरर से तो मैं क्या करूं मेरे को लगा कच्रा लेने आया तू कच्रे वाला अब के चंदा मान के प्लास्टिक सर्जरी कर वालू बच्चों का का लगाव है तुम से कब से तुम्हें आपके पैर को क्या हुआ मासी अच्छली यहां ना कुछ नहीं हुआ है वह बेटा कुछ लोग नक्षडे होते हैं पुरा नहीं मानते तेंशन मतलो डॉक्टर ने का आय मैं ठीक हो जाओं सब ठीक हो जाएगा मेरे जाने से पहले इन बच्चों का करियर भी सेट हो जाएग होगे एक दम पॉजिटिव सोचना हम सब को सब अढ़िया होगा येस एक दिन तुम दुनों को यह सब प्यार करेंगे अधर को थोड़ा ब्रेक लगाओ घर के मालिक ने हमें वहां उपर नहीं नीचे रहने को कहा है ठीक है ठीक है नीचे की खोली में रहेंगे अपना क्या जाज ये किसलिग रहेंग यह Say रहे हुआ अकल का घूलिजा करें और को दे खूलिए हैं कि गुण आपने देखे गार्ट कि अपने कि अपना कि अच्छ के अच्छ के आपने डेखेगा सबस्क्राइब तुर्ण बाइब तुर्ण फॉयन जाएब गोगेश्पेश्पार्ण की वियन यह शोवत्र इए तुम कौन हो पिटा, तुम्हारी आवास बहुत प्यारी है नमस्ते मेरा नाम लक्षमी है माझी, महल की पीछे हमारा घर दूत वाले की बेटी हूँ ओ, इतनी बड़ी और सुन्दर रंगोली बनाई है तुमने, अब बाहर कैसे निकलोगी? मेरा घर छोटा है तो इसलिए वहाँ छोटी रंगोली बनाती हूँ पहली बार इतने बड़े आंगर में बनाया तो पता नहीं चला रंगोली इतनी बड़ी हो गई अगर कोई अपना हाथ देगा तुम्हें पकड़के आराम से बाहर आजाओंगी प्लीज होल्ड माइन हाथ दीजे ना देखा क्या इन दोनों को घर की मुर्गी दाल बराबर लगने लगी हाथ तोड़ दूंगी अरे तीदी हाथ तोड़के क्या पाइदा बैदा इन दोनो लगने आराम से और फदीजे आराम से पाइदार को अगरा म万क पाइदा इन दोनों मैं अगर दोनों वान भीन दोनो से एलाम से ऐंगे हाथ trades by if I Poy कर दो कर दो कर दो पापा बड़ी खुश लग रही हो बेटा वो महल वाले मेरी रंगोली दे के खुश हो गए बहुत आरीफ कर रहे थे तुम्हें महल के अंदर जाने की क्या जरूरत थी अभी तो सिर्फ मैंने बाहर से देखा है लेकिन एक दिन अंदर जाके जरूर देखूंगे अरे वहां कौन सा लाल किला है जो देखने जाओगी इस महल की बारे में बहुत कुछ सुना है पढ़ा है हम जब से यहां आए हैं महल को एक बार भी अंदर से नहीं देखा कितने बड़े-बड़े कमरे होंगे प्राचीन कलाकृतिया होंगी अरे लेकिन वह तुम्हें अंदर नहीं जाने देंगे जाने देंगे मैं कोई ना कोई रासा तो जरूर निकाल लूँगी अंदर जाके ही रहूंगी अरे बहुत जद्दी है अरे जल्दी आओ यार अरे क्या बात है मेरे वरुन दवन मामा हम यहां पर कीवाए हैं बस एक मशन के लिए बिटा मामा अब हम कहां जा रहे हैं विटा उम को इंदेख को क्या ना बेटा इस परिवार ने तुम्हारी ममी क्लिए कहा नहीं तो फेदी आपने बुला ऐसे तुम लोगने इसे बताये नहीं कि मंदिर हम सिर्फ बच्चों को लेकर ही जाएंगे उए जब तेरे को बोला यहीं रहना है तो यहीं रहना है समझा कि नहीं वह हमारे परिवार की कुल्देवी हैं तेरा वहां क्या काम सिर्फ बच्चे जाएंगे तुजा मैडम इन बच्चों का अपने से ज्यादा ख्याल रखना क्योंकि यह बच्चे मेरी जान है बच्चापाटी भगवान से हाथ जोड़के प्रातना करना कि इन लोगों के भेजे में अकल आ जाए खास करना नहीं कि मामा तुम लोग मंदिर नहीं क्या है अब ही हमारे लिए सब कुछ है जाने दीजे उन सब को हाँ इतने बड़े हो गए तुम लोग मैं भी तुम्हारे बिना एक मिनिट दूर नहीं रह सकता अरे मास्टर गाओं में किसी की काड़ियों की लोटी लगी है क्या तू नहीं जानता है क्या नहीं तो वेत्या पूरा म्लाजमेर में एक नया परिवाद नहने के लिए आया है मतलब आज तो इन सब की मौट पक्की है इनकी किसमत महीं मरना लिखा है कि दिव्या तुम यहीं रुको मैं तुम यह लेने आओंगी मंदिर का क्या हल हो गया है मंदिर के असपास जंगल है सुना था लेकिन यहां तो मंदिर ही पूरा जंगल बन गया है गुरू जी ने बिल्कुल सही का हमने इस मंदिर का बिल्कुल ख्याल नहीं रखा इस वज़ा से इसकी यहालत है और इसलिए हमारे परिवार पर इतनी मुसीबते आ रही है तुम दुर्गा ये नमा तो आखिर तुम सब आही गए अभी आने का समय मिला संकट आने के पाद कुल देवी की याद आई तुम लोगों को वो कहां है वो नहीं आया क्या उसके आने के बाद ही सब कुछ ठीक होगा तुम्हारे घर में वो आएगा वो आएगा ये कहां चले गए प्रणाम पत्रिच यह हमारी कुल देवी का मंदिर है लेकिन यह ऐसी हालत में क्यों है कि साथ साल पहले आयत हमें इस मंदिर में पूजा करने के लिए तब से मंदिर इसी हालत में है हम नवरात्री के दिन दीप जलाकर यहां दुरगाश्ट में के दन एक बड़ी पूजा करवाना चाहते हैं ऐसा करवाने से हमारे परिवार पर आया हर संकट टैल जाएगा एक समस्या के समाधान के लिए आप दूसरी समस्या में फसने आ गए वहाँ दीप नहीं जला सकते वहाँ रौश्णी नहीं हो सकती वो रौश्णी होने ही नहीं दीगी वो कौन है स्वामी जी ? चंद्रमुखी अगर मंदिर में रौश्णी हो गई तो शक्तिशाली हो जाएगा वो कौन ? वेत्टेया हम लोगों को मंदिर के पास एक स्वामी जी मिले वो भी किसी के आने की ही बात कर रहे थे कहीं वो वेट्या तो नहीं है न पंडी जी तो उनसे मिल चेके हो जब मेरे दादा जी उनसे मिले थे तब भी वो ऐसे ही थे अब मैं खुद सतर साल का हो गया हूँ तो उनकी उमर क्या होगी इसका हिसाब लगा लो तुँ मरने के बाद तो सब राख बन जाते हैं उसी राख को अपने शरीर पर लगा कर कब से मिर्तियों के लिए भटक रहे हैं अगर बड़े संकट से बचना है तो यहाँ पूजा की जी छोड़ दो चले जाओ चुप चाप यहां से आपकी बात सच हो सकती लेकिन हम यहां से बिना पूजा कियों नहीं जाएंगे अब उससे सामना होना अगर आपके भागयों में लिखाई है तो भला उसे कौन टाल सकता है चलिए जैसे भगवान की इच्छा जाइए साफ सफाई कीजिये मंदिर की देख लेते हैं क्या होता है एक मिनिट एक मिनिट रुको बहुत बहुत शुक्रिया किसलिए कि सब ठीक करने के लिए मेरी एक छोटी से इच्छा थी बोलिए बोलिए ना मैं पूछे पूछिए मुझे एक बार इस महल के अंदर जाकर सब कुछ अंदर से देखना है क्या तुम किसी तरह मुझे अंदर ले जा सकते हो यह आपकी एक्षाय क्या है हाँ ओके लेकिन जब सब सो रहे हो तो चुपके से आजाना मैं रात को खाना हजम करने के बाहने दर्वाजे के पास चेलोंगा ताब आना सही रहेगा आओगी ना यहार खाना तो हजम भी हो गया है है हाई हाई आज आओ आओ और अपनी इक्छा पूरी कर लो कितना आलिशान है अधि नहींद उपर नहीं उस तरफ में क्या हुआ उपर सारे भूछ सो रहे हैं वो डिस्टर्ब हो जाएंगे उस तरफ बिजाना अलाउड नहीं है लेकिन मसा तो वहीं जाने मैं न चले आज़व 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 भूट आए तो मुझे प हुआ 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 है को, क्ति-दीप जाले संदीप ए संधीप को फोने था हुआ है एक्स्कूसमी बहुत शॉची इस मैहल के और मेरे डाल दू है अझाली माय豆 आपको यह प्रॉब्ब्लिम नहीं है यह लग इस दो मंदिर की पेंटिंग के लिए आपने बुलाया था वो यहां आ गये हैं इनका नाम गोपाल है मतलब गोलमाल जिए बहुत बढ़िया काम करते हैं 17 साल पहले इस पूरे घर की पेंटिंग इन्हों नहीं की थी गोपाल मेरे लाल इसका हाल तो टीएजबी मतलब टूटे हुए ब्रश की तरह हो गया है लगता है चारसो बीसे में अंदर था मैंने तुझे गटर में नाले में मिलशी पाल्टी के कच्रा पीटी में यहां तक की छचुंदर की बिल में भी ढूंटा कहा था तू इन्होंने म कोई मजदूर भी तो नहीं मिलेगा जूरे तो उपर तैर रही है मुझे शहर से मजदूर बूलाने पड़ेंगे इसमें खर्चा भी बहुत लगेगा आप सोच लिजिए मैं अपने मैनेजर के हाथ हों दो लाख रुपए भिजवाती हूं तुरंद काम शुरू करवाईग जल्दी शुरू करतों आप लोगों के लिए भी बहुत अच्छा रहेगा है हमारे लिए क्यों आप लोग यह जगा जितनी जल्दी खाली कर दोगे उतना ही अच्छा होगा कि यह आप लोगों में से कोई दक्षन की और तो नहीं गया ना कि नहीं गये उधर बिल्कुल मत जाना यह यह बहुत बजिरा इसको अफ कर दू पीदी घबराने की जरुरत नहीं यह मैं सब बताता हूं बात ऐसी है कि पहले जो किराइदार थे वह सब के सब निगेटिव थे उनमें एकी चीज पॉसिटिव थी वो थी कोरोना वह दक्ष कर दो निकल यहां से जाकर जेबरा क्रोसिंग पेंट कर बड़ाया यह मैं पुसें हादी जल्दी से आप महल खरीद लो क्यूंकि मुझे हरीदवार जाना है लेकिन उससे पहले मैं थाइलेंड जाओंगा पाप धोने से पहले पाप करना तो पड़िगा वेल्कुल सही बोल है कि घर के कागजों का काम कभी भी किया चासकता है है हाँ है लेकिन पहले पूजा कर लीजिए अचिक पहले हम मंदिर में पूजा कर लेते उसके बाद इस बारे में बात होगी हुँ ओके तैन बेटा महौल ऐसा बनाऊंगा कि महल कभी बिखे रही नहीं है आप लोगों मे हाँ अरिकाव के छोरी! संगोचिया, अरिपया को आसलिया! आई से या को अर्दाना? कि अईयूजए भूचर कर दो चॉप भूब खॉब भूब खुब खॉब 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 एक दिन उपर दक्षिन की और वाला कमरा साफ कर रही थी ना वहां कुछ देखा और चिलाने लगी इन्हें एक अच्छे डॉक्टर के पास ले जाओ खर्चे की पर्वामत का अभी दबाई देते ही ठीक हो जाएगे आप खबराइए मत इतना दरावना मुह है मास्क पेना के रखो चलो बहीं चलो उच्छल क्या रहा है जरूर डीम के यहने के डाल में कुछ काला है सालों कर दो इंच का डाउट यहां बहुत है कि ना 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 पहले ठीक से क्वेशन सुन ले उसके बाद जबाब दे क्या बूतों के एक्स्ट्रा मैटेरियल अफियर होते हैं यह बता भूत ऐसे जूल-जूल के क्यों चलते बूतों का कर्चा कैसे चलता है क्योंकि काम धन्दा तो करते नहीं इसलिए मैं भी भूत बनने की सोच रहा हूं तो तुझे मार देता हूं ने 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 सिर्फ आंसर दे मैं कहें तुझे भूतों का रिष्टिदार लगता हूं तेरी शकल देखके चुडेल डर जाए तेरी फोटो फ्रेम बना कर अगर आंगन में टाम देना तो भूत अंदर आना बंद कर देंगे ऐसी शकल है तेरी चल बता भूतों की उमर बढ़ती है या नहीं वो कॉले जात अशी इंच की कमर तेरा नंबर के पैर वो तेरे पासा के तेरी गोज में बैठ जाती है यह कब होता है जब भूत की एंट्री होती है कैसे होती है बाहर चलतो बताओं पीके जलता हूं के गुतिक में विक्रिकर रहा है आज तू लूंगी में ही करतेगा लगता है आत्मा इ आती होगा यह क्या हो रहा है मुझे मेरे को जोर से आई है मेरे अंदर आगे यह हो बलब खाएगा मुझे जाने दे बाई मेरा अंडी जी यार हो रहा है मतलब डम गुट रहा है आज से 20 साल पहले मैं मर गई थी और मेरा बॉइफरेंट जो है बिल्कुल तेरे जैसा दिख हुम लोग साल में एक बरबते मनाते हो लेकिन हम लोग 10 साल में एक बरबते मनाते हो अय मतलब अपना भूत बुट्टा नहीं हुआ है दस पाश बंदरा सोरह देड़ साल मतलब अपने भूत की चर्थी जवानी शुरू हुए है को सपने भूत का ने कंटिनू अस बाटाल में हम लोग एक्स्रे कराते हैं अंदर कर सब देख जाता है लेकिन भूतों का ऐसे ही दिखता है एए बहुत प्रकटा Tub सब नाश्ते में तुने होट डोग काया था क्या जो बहु बहु कर रहा है वोट से चैटिंग चल रही है बहुत भी सोचल मेडिया पे उनको फ्रेंड रिक्वेस्ट बेजने बोलो अग कहानी का दियेंड करो वो ना मेरा दियेंड हो जाएगा तेरी ख्वाइश अभी पूरी अब बूतों के नाखुन नोखिले होती है इतने नोखिले तलवारों की तो रहा है और जब उनके बॉइफ्रेंड को पीट पे खुझली होती है तो हाथ ऐसे करके उसकी पीट हो जाते है तो निकलता है अबे सुन जब भूतों को फूक लबती है ना तो मूँ पे मिर्ची, नमक और लसन का पेस लगा के उसे मेरिनेट करने के लिए बड़े वारे फ्रीजर में डाल देती है और फिर स्टार्टर में पहले इसकी आखे कहते हैं फिर नाख खाते हैं फिर होत खाते हैं फिर पूरा का पूरा मूँ खा लेते हैं OTP और फिर वो स्वीट डिस म किरें बालों की सिवाई काते हैं तरको पता है वो अपने पैर जमीन पेरे रखते हैं यह नहीं रखते हैं यह तो यह अपने पैर जो है चिम गाधड की तरह होए में जुलाते हैं और अगर बाई फ्रेंड उनकी बात नमाने तो उसकी मुनीट पकड़के उसको तब हुच अब तो ही मेरा बाई फ्रेंड है मैं तरेको कप खाऊंगी आजा मेरे पास ममा क्या अब तो अब अब भी आदाएंगे तेरे को आजा मेरे पास अच्छा वह कम दराया ज्यादा डराता तो इसकी लाशी ले जाने पड़ती हैं से लोगों में बूत गुशता है यह खुद पूच्छ गया है डॉक्टर विराना के पास जाके एंटी चुडल वैक्सिन लेनी पड़ेगी तो बच्चा पाटी अब कर दो कि अब कि अब बच्चों को देखा कही नहीं तो मैं तो सुबह बाजार गया था अभी लोटा हूं परिशान लग रहे हो क्या हुआ कि मेरे बच्चों को देखा है तुमने नहीं तो नहीं देखा कहीं आसपास खेल रहे होंगे आज आएंगे तुम्हारी इतनी हिमात की कमरी के अंदर तका गए अंकर आइंगा इस घर की आसपास दिखें तो टांगे तोड़ दूखा है जरो भागो रहे से जो प्रहात उठाता है अपना हाथ अटा हुट तेरे बच्चों को पूछ उन्होंने क्या किया है मामा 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 को खुलो सांटी की आवाज सुनकर हम दोनों राद पर सो नहीं पाएं कल रहा तुम्हारी कोई गलती नहीं है अपनी मा की याद में नानी के पास जाकर सोए बच्चों को इस तरह घसीट कर मारते हुए शरम नहीं आती तुम्हें अपनी खरती माल लिए तो निकल चल तुम लोग मुझे जितना जलील कर लो मैं बरदाश कर लोंगा लेकिन अगर मेरे बच्चों को हाथ लगाया ना तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा इनसे अवारा कोई रिष्टा ने यह तो उसी के बच्चे हैं ना तो हमारी ना विवार में होने वाले हादसों की वज़ा सिर्फ वो मंदिर नहीं है इन बच्चों की मा की आत्मा तुम ही लोगों की वज़े से दुखी है धर्म बदलने पे ही आपकी बेटी को अपनाएंगे ऐसा इनके खांदान ने कहा था आप जानती है आपकी बेटी के लिए सब कुछ छोड़ दिया था इन बच्चों के बापने कुछ भी बक्वास कर रहे हैं आज तक तुम में से किसी ने भी इन बच्चों का कभी नाम पूछा है क्या इसका नाम है कलाम और बच्ची का नाम जानती है के मां रागिनी आप भले अपनी बेटी को भूल गई है लेकिन आपकी बेटी आपको नहीं बूल आपके नाम भरी बच्ची का नाम रखा है जब यह कलाम और यह रागिनी आपस में भाई भेन हो सकते हैं तो क्या धरम को लेके रोते हो गए कहते हैं बच्चे भगवान का रूप होते हैं तो इन भगवान जैसे बच्चों को भार बैक रहे हो जब तुम इन बच्चों को खुछ नहीं रख सकते तो मंदिर जाके भी कुछ नहीं होने वाला इन बच्चों को आप मेंसे किसी की भी ज़रूरत नहीं है मैं अभी जिन्दा हूं मरते तम तक इनके साथ रहूंगा तुम्हारी कोई ज़रूरत नहीं चलो बच्चों इनके साथ सर तुम ही नहीं हो पांडियर हम लोग भी है सही कहां पांडियर तुम्हारी बात अब समझाए काश उस वक्त किसी ने समझाया हो था तो आज मैं अपनी बेटी और दामाद को नहीं खुती है आज के बात मैं अपने इन दोनों बच्चों को खुद से दूर नहीं क अच्चों को आपा मारे साथ रहे आए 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 कि अपनी कि अपनी कहां है तु मनी आ है आए यह दूर ने गया वरी मालिक, मालिक क्या हुआ मालिक, जो दो लोग मंदर साफ करने के ले गए थे, उनकी मौत हो गए कब बुलावा आता है कौन जाने इतनी कम उम्र में मौत हो गए देख रही हो ये लाशें, मैंने समझाया था तुम नहीं माने ये सब उसी का किया धरा है अगर ये दोनों मंदर की सफाई के लिए नहीं जाते, तो मारे नहीं जाते इन दोनों की जान सिर्फ तुमारी जिद की वज़े से गई है अब भी वक्त है, सोच लो, छोड़ दो अपनी जिद आज तक मंदर में जिसने भी साफ सफाई करने की कोशिश की चंदरमुखी ने उन सब को मौत के खाट उतार दिया एक आत्मा क्या भगवान से ज़्यादा ताकतवर होती है उसे ताकतवर बनाया है वेटिया से बदला लेने की जिदने चंदरमुखी के साथ वेटिया ने जो भी पाप किये उसके लिए खुद उसके फुल दिवता ने दंड दिया मंदिर के दरवाजे बंद करती है अब जब तक मंदिर के अंदर रोशनी नहीं पहुँच जाती दुनिया की कोई ताकतवर मुखी का मुकाबला नहीं कर सकती है इसलिए मेरी बात मानिए मंदिर में साफ सफाई और पूजा की बाद दिमाग से निकाल दीजिए सही सलामत घर लोट जाए माजी इनके परिवारों के लिए कुछ हम जरूर करेंगे जाने अंजाने में हमसे इतना बड़ा अप्शुकर हो गया इस घर में प्रवेश करने से पहले हमें कोई न कोई पूजा पाठ या हवन जरूर करवाना चाहिए था तो यह सब नहीं हो था तुम बिल्कुल सही कह रही है हमें पंडी जी को बुला कर पूजा करवाने नीचाहिए अरे कोई पंडीत नहीं मिलेगा क्यों अरे ओनलाइन का जमाना है ना वर्क फ्रॉम होम करके आनलाइन होम हावन करते हो लोग मैं उन्हें लेकर आऊँगा प्रता रात को तेरी रूंगे में जिंगर छोड़ता हूँ कि च्पंडी जी आ प्फुलों की माला लेकरो पंडी आ विर विद्धार के लफाहई थृ वहाय कितने किलो मिले आशेरे रहे वोरी में कौन लात है पंडी चीको उनको थोली में बिठाता के लाना चींद्ध हेशा मेनका अध्याउं क्याखों की पंटि हटाओ जाना चाहता है ने ने निंदर नहीं जाओंगा जाए जा जल्दी जा खलती है अब बेव बलेवे सिंहारी चल कैच कर इसको नहीं मांता रहे हैं अगर तुदी किसी को बोला ना कि अंदर भूत है तो तेरा धोती कुर्टा उतार के तेरे पूरे बदर में शेहर लगा के तिरे को जंगल में छोड़ दूगा समझा अब तेरे को अंदर और बाहर का एक राज बताता हूं क्या सामने वाले दर्वा जीसे तू अंदर जाएगा और पिछे वाले से बाग जाएगा क्या करेगा तू बाग जाएगा नहीं दूंगा बनने नहीं दूंगा कि दॉर्ष का क्या करेगा है चली मेरा दोस्ते नेरा पांसो रुपया लेके भागाए हाँ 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 क्या है पंडित जी नया जमाना चल रहा है मंत्र भी नया पड़ो ना तब भी वह बाहर आएगी सच में आएगी हाँ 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 यह लड़कियों के चपल खाने वाले नकली पंडित का मंत्र दार सही काम कर रहा है कर रहा है की पाले फैट कर दो क्या तो चरों पर च्रों कर अब बाता निवल कहां छोपी होगी जाना अधर लग रहा है डर तो मुझे भी लग रहा है तू आगे चल, मैं पीछे आता हूँ अब ये का कर रहा है गधे दरादी आगा मुझे, सर फोर दूगा तेरा तॉर्क से किस्ताब बड़ी खूपसुरत है मिल जाए तो खड़े-खड़े शादी कर लूगा चंद्रमुकी के आवाज नहीं आया अब तक आना तुझे यह था कई वो ठर की चंद्रमुकी को पसंद तुनी आ गया अब आगे, आगे वो, देखना सब की खटिया खड़ी करेगी मेरा तो तक्या अबिस्तर सब गूल करेगी कसम से एक नंबर का पनोती हूँ मैं अरे चिल्ला क्यों रहो क्या हो रहा है बहीं अरे पंडिची का पापड बन गया पापड एई क्या हुआ मदू मक्की के चत्ते में हाट डालने आये था मदू मक्की ने तेरा शाहिद निकाल दिया ना आस्पके ओटीबी माजी यह सब क्या चल रहा है यहां पर चली तो नहीं पहा रहा है वह बेचारा वह चार पाच खूबसूरत लड़कियों के साथ ऊपर कमरे में था वहां घंको रांदे रहा था लड़कियों को हाथ लग गया हो गया तो वह म्याव पोल के पंडित पर चपड़ प सचबोलू पंडित का मंतर पावरफुल था उसके प्रभाव से भूत्री दर्वाजा खोलके नोदोग्यार हों गया धालि यह यह यहां यह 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 मेरा बंगला नहीं भीकने देगा इसे खाने में जहार मिनाना पड़ेगा एक झाले टार घाज़ा अधार देज जाहाँ एकंध लुटी जध्या जाजेडाँ यहासि जधाँ झाल, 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 झाल पापा, उपर से कोई आवाज आ रही है जलाल तू, आई बला को टाल तू, जलाल तू, जलाल तू, आई बला सुनिये न, उपर जाके देख किया ये कौन है, मैं नहीं जाओंगा, आजा, यह लग रहा है और खुछली भी होरी है, यह ठीचे कहा बज़ना है यह ठीचे पिश्चे कहा बज़ना कि यह ठीचे तो वही है, सब मरेंगे रहे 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 पुश्च्छी प्रश्च्च्ट को प्रश्च्ट को इस बीखना तो दूर्व कीराए अभी देख मिलेगा तरह बुद्टी को बैग एंद पुछे पुला रही है आता हूँ चुकंदर कालवा लाओ क्या लावा से कहां से आ रहे हैं यहां पर कोई और भी रहता है क्या अब पडोसी गाओ का मुख्या है ना जंपक बाई वह बहुत डर्पोक है आज उसका बंडे है तो गाओ वाले उसे सर्प्राइज देना चाहते है और वह उसे डराने के लिए बड अने की कोच्छीश चले जाओ पर आज़ा ना पर कुछ तो है इतनी बड़ी परजाए थी परजाए चलते हुए बोल अरे क्या बोलते हुए चलते हुए चलते हुए चलते हुए अरे आत्व अरे अथु आफू करनको तुम दोनों मैडम मैं आपको समझाता हुए दोनों खुद की परचाईयों को देखके लगे जूट मत बोलो यह दोनों सर्फ बातों के शेर है यह चिपकली देखके डर जाते हैं और यह कौक्रोश देखकर ओनर जी आप जाकर देखिए हाँ जाता हुए मैं क्यों ज कि अगरे वाहन देखके अगरे जाता है इतनी रात को यहां पे क्यों खड़े हैं आप लोग अब हमने यहां कुछ अजीब सी आवासे सुनी यह तो नों वहां उपर देखने का वहां पर किसी की परचाई देखकर यह दोनों डर गए अब गाईतरी देखने गई है वो भी अब ही तक लोटी नहीं है मुझे बहुत घबराट हो रही है कुछ समझ में नहीं आ रहा हुआ यह घूम रही थी ऊपर यह दुदवाली की बीटी इसी की परचाई देखके आप दोनों डर के नीचे आ गए थे इसकी परचाई देखकर डर गए इतनी रात गए तुम वहां क्या कर रही थी माजी मा मैं आपको बताता हूं इनको यहां काम करने से ज्यादा इस महल को नाँ पर आ गए और विचारी पकड़ी गई है मन को ठंडग मिली यकिन हुआ मेरे बाप ने इसमयल की एक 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 इत पर भगवान की फोटो लगाई थी भूत के आत्मा आ सकती है लेकिन भूत तो कभी नहीं आएगा आपके आत्मा की शांती के लिए मैं एक मल्टी कलर हव करवाऊंगा दो लाख चंदा देदर यूपी आई भी चलेगा यूपी आई के पच्छे ये कोई तरीका भीक मंगने का स्चूपिड है अब जाके सो जाई हम सुभा आराम से बात करते हूं मैं तो पांच फुट छेंज का हूँ टू फिट बोलके गया गोर बेंज दी इस लड़की ने सब की नहीं दिखना आपके रागिनी सारे कॉंट्रक्टर से बात कर लिए मगर मौत की ख़वर सुनकर कोई भी मंदिर की सफाई करने को तयार नहीं मेरी कुछ समझ में नहीं आ जगे को देखने के लिए गया था वहां पर दलदल कीचर जाड़ी ऐसा कुछ भी नहीं है पताए पानी में गिरने से पहले ही उसे हाट अटाक आगया था अब बताए उसके शरीर में इतना सारा पानी कैसे घुश गया और जो आदमी बिजली के छटके से मरा उसने ये इन दोनों के बीच में हम कंफिशिया गए पान्यन जो कह रहा है वो बिल्कु सही है बीस लोग वहां काम कर रहे थे लेकिन सिर्फ दो मरे हैं अगर ये सच में चंदर मुखी का श्राप है तो जिसने कौंट्राक लिया उसे पहले मरना चाहिए हम घर में इतने सारे लोग है अगर मंदर के साफ सफाई करनी है तो हम सब मिल के कर लेंगे ना जिस काम में जान जान जाने है वैसा काम नहीं करता हूँ जो हुपर जाने के कोई जल्दी नहीं है हाँ सही का मंदर साफ करवाने के लिए जितना खर्चा लगेगा हम देंगे मगर जान देकर कौन मंदर जब प्रॉब्लम सॉल होगी आप बोलना चाह रहें आप लोग डरों मत अगर यह सब करते हुए मुझे कुछ हुआ तो इसका इल्जाम मेरे ही सरो लुक्याओ। लुच्याओ। लुक्याओ। धुंग कुछ ए? नेरे मंदिर में क्यू आया है? कुछ एचार बूलाँ! नानी? बच्छ एचार बूलाँ! अबरिकाओ के चार बूलाँ! उते वापसलाँ! उते वापसलाँ! वापसलाँ! जगार एक अखिक हम जार एक जा जार पादा जार एक जार एक जार एक जार करेंगे एक हैं कर दो कर दो कर दो आखिरा ही गया तु अंधेरा मिटाकर प्रकाश भैला दिया तूने मैंने उसी दिन कहा था ये काम सिर्फ तू ही कर सकता है अगर ये काम कोई और करता तो उसकी चिता बन जाती और वो इसी अगनी में चल कर खस्ब हो जाता तेरा चन्द सूर्य क्रहां के दिन हुआ था तू नहीं जानता उस विट्रया की और तेरी राशी एक ही है ये मैं जानता हूँ और सिर्फ इतना ही नहीं तुम दोनों एक ही नक्षत्र में पैदा हुए हो उस अमावस्या की काली रात में यहां पर जो भी अन्होनी हो रही है उसका अंत तू ही कर सकता है और इस कार्या में तुम्हारे प्राण भी जा सकते हैं तुम्हारे घर में ही एक रक्ति के अंदर चंदर मुखी की आत्मा छुपी हुई है और उसी को मात्यम बनाकर वो अपना कार्या पूरा कर रही है पिटा तुम्हारे मुझे कुछ भी नहीं हुआ माजी मैं तो बिल्कुल जगा जगूँ आप टेंचन मतलो मंदिर में सब ठीक हो गया अब आप लोग वहां पर जाके पूजा कर सकते नहीं बेटा जैसे तुमने मंदिर साफ करना शुरू किया तो यहां पर सब कुछ उथाल पुथाल हो गया हमने किसी के रूने और चिलाने की आवाज सुनी चीज़े टूटकर बिखरने लगी थी हैसा लग रहा था जैसे यह पूरा घर ढह जाएगा किसी तरह हम सब की जान बचिए यहां एक सेकेंड भी रहना खत्रें से काली नहीं है नहीं हो सकता बिल्कुल भी नहीं हो सकता आप यह घर छोड़के कहीं भी चली जाएं आपकी मुसीबत कभी भी दूर नहीं हो सकती मंदिर की सफाई करने के बाद मुझे वहां एक साधू में ले थे उन्होंने कई रहस्य बताये मुझे उसमें से एक रहस्य यह है इस परिवार का ही एक सदस्य चंद्रमुखी के यह जाने बिना कि वो कौन है हम घर कैसे छोड़ सकते हैं उस साधू ने मुझे यह भी बताया कि इसी तरह का एक हादसा आज से 17 साल पहले इस महल में हो चुका है तो नहीं यह सब बाते पहले क्यों नहीं बताई मैं बताने वाला था पर हिम्मत नहीं हुई यह मामला पहले ही शानत हो चुका था लेकिन दक्षिन की ओर जाके तुमने खुद ही भूत लोगों से पंगा ले लिया अभी तुम लोगों को यह महल चोड़के जाना है तो जाओ लेकिन मेरा किराया देते जाना है इस घर का मालिक कौन है वन एन अनली मी पहले इस घर में क्या हुआ था कुछ अन्होनी हुई थी आज से सत्रा साल पहले जब मैं छोटा था करें लिए और कोई उसके साथ भी नहीं था लेकिन वो खुदे अपने साथ होली खेलते खेलते आखिर में सो गई तो आपने क्या वो कमरा साफ किया या वैसे ही वो कमरा वैसे ही पड़ा है स्वामी जी कि एक बार मुझे साफ सफाई का खयाल आया लेकिन जब दराओने सपने आने लगे तो मैंने खयाल छोड़ दिया जो भी सफाई के बारे में सोचेगा वो आत्मा उसे नहीं छोड़े जो पहले गुरू जी आये थे उन्होंने भी बताया था अगर ये बात मैं इन्हें बता देता तो ये मेरा महल किराय पे लेते क्या मुझे वो कमरा देखना है वो तो का स्पाइडर मेन यहाँ जरूर कोई आया था साथ नंबर चपल का साइज किसका है यह कमरा हम पहली बार देख रहे हैं तो यहाँ पर कौन आएगा कोई तो आया था यह गुलाल उसी दिन का है जिस दिन चंदर मुखी की आत्मा को बंद किया था यहाँ पर किसी के आने के बाद ही तुम्हारे घर में समस्याई उत्पन्न हुई मेरे मना करने के बाद भी आया है क्या लगता है यहां मैंने काला नाग और काला धन चुपा के रखा है बोलो कौन आया था यहां कि यह महरानी है जो अकेले में घूमती रहती है मुझे लगता है यही इस कमरे में आई होगी अरे नहीं यह सच है कि मैं यह मैं अंदर से देखना चाहती थी लेकिन एक बार भी मैं इस कमरे में नहीं आई नहीं बताओगे चंद्रमुखी से प्रभावित कौन है ये तुम्हें ढूंड ही लूँगा जाओ तुम सब एक एक करके उस जगे पे खड़े हो जाओ आप में से जो भी चंद्रमुखी से प्रभावित होगा उसमें चंद्रमुखी का रूप दिखने लगेगा जाओ एके करके सब वहां खड़े हो जाओ अब तुम्हारी बारी मैं क्यों जाओं मैं इस परिवार की सदसे नहीं हूँ मैं वहां नहीं जाओंगी तुम्हें वहां जाना ही होगा पहले इसे भेज़े मैं तो यहां रहती भी नहीं हूँ मैं यही रहूँगे कहीं नहीं जाओंगी उसे पकड़ के वहां ले जाओ नहीं छोड़ो मुझे छोड़ो छोड़ो ओ लक्षमी छोड़ो मुझे यह हूं कि अच्छों आश्चों है तुल्ले, अमार नाम, जंद्रमुके, यह जगह मेरी है, यह महल मेरा है, यह सब कुछ मेरा है, यह कोई और नहीं रह सकता, निकलो यहाँ से, नहीं तो मैं, तुम सब के तुख्डे तुख्डे करके का जाओगी, जाओ, अब जाओ यहाँ से, गुरू जी, उस कबरे में सबसे पहले मैं गई थी, और वो गुंगरू मुझे ही मिला था, अगर कोई अन्होनी होनी थी, तो वो मेरे साथ होनी चाहिए थी न, उसके साथ क्यों हुई? जब तुम उस कमरे में गई, तो क्या हुआ सिर्फ वो बताओ, फिर उसके बाद बाहर से किसी के चिलाने की आवाज आई, तो मैं वहाँ से भाग गई, तुमने जो घुंगरू नीचे गिराया था, वो दिव्या के गले में कैसे आया? दिव्या के गले में गुंगरू है? हाँ, बिल्कुल, दिव्या चंदरमुखी से प्रभावित होके जब चिला रही थी, तब मैंने उसके गले में एक गुंगरू देखा था, पुरानी वस्तुओं में दिव्या की जिग्यासा है, इसलिए उसने वो गुंगरू को संभाल क पर रखा, जिसके वज़े से दिव्या की एहालत हो गए, जी गुरू जी, उस दिन हम वाच्मेन की बीवी के चिलाने की आवास सुनकर बहार जा रहे थे, तभी मैंने देखा कि दिव्या ने अपनी वीलचेर रोकी, मुझे लगा वो गिरने वाली है, ये सोच कि मैं उसके अब आज कई, तब तक वो आगे चली गए, शेह दुसी वक्त उसने वो घुम्रू उठाया होगा, समस्या तब शुरू नहीं हुई जब तुमने घुम्रू उठाया, तब शुरू हुई जब दिव्या ने उठाया, जब से चंद्रमुखी का घुम्रू दिव्या को मिला, और उसने उसे अपने गले में पहना, तब से चंद्रमुखी की आत्मा दिव्या के शरीर में है। वो चलने लगी, वो दौडने लगी, वो नाचने भी लगी. माँ! मामा! माम! देखो मैं चल सकती हूँ मा, ठीक हो गई. वो देख रहे हैं, अब मेरी फेक्र करने की कोई जरूरत नहीं, अब मेरी वज़े से किसी को तकलीफ नहीं होगी. बागवान का शुक्र है, मैं पहले जैसी हो गई, अब मुझे वीलचेर की कोई जरूरत नहीं होगी. गुलाल पर खड़े रहने के लिए बोला था है, उसके बाद क्या हुआ? उसके बाद जब लक्षमी को गुलाल पर खड़ा किया, तब पता चला कि इस घर में किसी को कोई समस्या नहीं है. शुक्र है, मुझे तो पहले ही पता था, कि जो भी होगा अच्छा ही होगा. और आपको मैं तही दिल से शुक्रिया कहती हूँ, आप जब से यहां आए हैं, आपने मेरा होसला बढ़ाया है. इसमें मैंने क्या किया है, सब उपर वाले की किरपा है. ये! हाई! अलो! ये! बाद कान खोल के सुन लो, ये! बाद कान खोल के सुन लो. आप सब दिव्या के साथ पहले जैसाही बरताओ करो. उसे बिल्कुल पता नहीं चलना चाहिए कि उसके अंदर एक आत्मा है. खयाल रहे हैं. अरे? हाँ? कि गायबैलों के साथ क्यों बैठी हो? रात भर दिव्या की बारे में सोचकर नींद ही नहीं आई. तुम अकेली नहीं हो? घर पे रात को कोई भी नहीं सोया है. अब दिव्या कैसी है? दिव्या पैर ठीक होने की खुशी में बच्चों के साथ लंगडी खेल रही है. तो क्या उसे कुछ भी याद नहीं है जो उसके साथ हुआ? गुरुजी ने तो कहा था कि कुछ याद नहीं रहेगा. चलो ठीक है, यह सब सोचना छोड़ो, अपने पपा से परमीशन लो और महल में चलो. पिताजी तो शहर गये हैं दूद्देने, और घर में जो दो लोग बैठे हैं पहले उनको बाहर निकालो. मेरे ससुराल में बैठे हैं, कहो ने बे, तरा शकल को दिखा, मेरे ससुराल के अंट, है? है ओम तिवारी अब इसको दिला था है अज के बात मैं कमी चुटने बोलूगा ने ने मैं चोड़िया ने करूगा अब मैं हूं रहे अब है ओम तिवारी मेरे को डाइपटी से किट्नी में इस्टाने मेरे को आज का भी प्राव्यों देर को चल्के है एक दो तीन पूत निकल अब तू है काप प्रकिया महीं हूं अरे पापी अब और डरा ओता तो महीं भूत मन जाता में तो बढ़ा जिए तो बोलते कि राएप चार चोक्रे लाता हूं उनको अब इतना बड़ा हो के छोटे भूत से डाता अपना महल छोड़के यहां कोट्री में बैठा अब लाना था तेरे पर अगर मुझे साथ कुन महप होते तो तुझे मारता आज तो गया तलवार ना तलवार नहीं मिली तो जहर ला इसको आज मार दूंगा बले मुझे काले बाली की सजा हो जाए मैं चल्द मुखी के नाम कर करके मैं कुछ साहर का लुगा तो मेरे नाम कर दे मेरे दिमाग का घोसला कियाना तो तक्के से तेरा मूत अबादू का अरे मेरे हाट की स्पीड बंदे भारत जैसी हो गई मैं तो बच गया रहे नीचे वाला हाट अड़क तो मरता है क्या है यह उटे एक्सपाइड़ेट मेरे स्वसुराल में गंदगी मचा के रखी हुए तेरा मतलब क्या है तुम लोगों को एक चंद्र गुप्त बताऊं किया चंद्र मुखी की आत्मा इस घर में बसी हुई चंद्र मुखी खिड़की खोल कर कौन से घर पे देख किस लड़के को लाइन मार चीजी पता है इस किसी घर में यह तो कुछ भी नहीं है ऐसी बात बताऊंगा तुमारे पुर्दे फढ़ जाएंगे तुम में से कोई उसके बॉइफ्रेंड जैसा दिखता है और वो उसका खुन चूज कर उसको आत्मा बनाकर डेट पर ले जाना चाहिए आपने को टांसिंग ने आता है क्या कहा तुमने उनसे धर के क्यों भाग गए कर दर मुखी को फेस नहीं करने का फॉर्मिला मिल क्या है वह वन टू थ्री कुछ नहीं दिखना है नतिंग क्या कर रहे हो डालिंग के राट के अंदर में चेश्मा क्यों पहन रखा यह यह जो को लगेंगा कि यह सन ग्लास से इन अब मैं खुद भी दिखाई नहीं दे रहा हूं मैं समझे तुम्हें डर्नी की क्या जरूरत है डालिंग मैं हूँ ना तुम्हारे साथ चिल्ला क्यों रहे हो बैट के नीचे छुपे रहोगे या बाहर भी आओगे अरे बच गए है ऐसे पती को टराता कोन है आपको हुआ क्या है और बैट के नीचे क्यों छुपे हुए थे बिर से रात हो गई कर देख फिर से चंद्रमुखी बन गई और उससे मेरे गर्दन दबा दी तो मैं क्या करूंगा है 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 घ्वार जेए ठुछा! है को चुपा है तू तू नहीं मंत्र में उचाला किया था ना कि आमितों के चार बोना तू कई भी चुप जा ना चाड़ों के लिए हमाद है तर सामने हा आना है दर गया हो प्रणाम गुरूजी क्या हुआ तुम सब इतने घबरा हुए क्यों क्या बात अपनी आवाज आ रहे थी दिव्या का है वह अपने कमरे में नहीं है गुरूजी अ कि अ कि अ कि अ कि अ कि अ कि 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 अ कि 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 एक उन्होंने वहां से लेफ्ट लिया है हम लोग सीधे क्यों जा रहे है दिवया गाड़ी मोड़ो इसी वक अमें पुझा के लिए देरो रहे है दिवया मैंने कहा गाड़ी मोड़ो तु मेरी बात सुन भी रहे है दिवया मूपक का दिवया गाड़ी रोगते बिटा अगर देवी कि मंदिर में पूझा नहीं होगी मैं नहीं करने दूगी किसी को भी नहीं अब अपने हाथों से दीप प्रज्वलित कीजिए यह दिमाज अगदंबाने चाहा तो इस दुर्गास्ट में तक यह दीप को भी नहीं बुझा पाए कि दखियुक्ति आत्मा को कभी शैंती ना मिले आप परे इतना सारा सुना अ इतना बड़ा सिंगासन दीप जलाईए रागनी को आजाने पीजे वो आती ही होगी बैट कि देखता हूँ आप दीप जलाईए शुक्ति गया राजाओं के आजा राजाओं के आजा हुआ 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 है यहाँ वां राजाओं के महाराज कि महाराजाओं गेमाराज, कॉल रेल सम्लखी से खरपूरक by Zachary वो वापस हो गया, किस राजय के कुल दीप भ, किस राजय के कुल टीप लग, लग, लग लग, लग! मेर काकिये, आम राखाओं, आ तक हाव रहेके अऩी हुआ कि आज जो भी हुआ वो देखकर लगता है कि वो कुछ अन्होनी करने वाली है उसका पहला प्रयास असफल रहा लेकिन वह चुप नहीं बैठेगा अब दिव्या कभी भी चंद्रमुखी बन सकती है पता नहीं कब इस घर के हर इंसान को उससे बच के रहना होगा वरना वो किसी को भी कभी भी कुछ भी कर सकती है तो आप उसे कैसे रोके स्वामी जी आपको लड़की की लाश चाहिए ना अभी परसुए एक 20 साल की लड़की को वह दफनाये गया एक बाबा वहीं आराम कर रहे हैं अगर करकी की आत्मा को शांत करने की सोच रहे हो अपनी पूजा से तुम उस चंद्र मुखी को खत्म नहीं कर सकते हैं उसका क्रोध प्रचंड है वो बदला लेना चाहती है जब तक वो बुरा नहीं होता वो उस घर को छोड़कर कहीं नहीं जाएगी तुम्हें लग रहा है तु वेटेया जिससे तुम वेटेया समझ रहे हो वो कोई और है वो सिंगोट्या है मैं हूँ उसका महागुरू रूत्र वो उसका मित्र होने के साथ साथ वेटेया का सेनापती भी था वेटेया और सिंगोट्या अपनी सेना के साथ विजय नगर के महल में प्रवेश कर जाते हैं इसी महल में वेटेया ने पहली बार चंद्रूखी को देखा था विजय नगर के महल पर नेरा धोज उचा लहराना चाहिए हमारा धोज लाया जाए कौन हो तुम और अंदर कैसे आए यह महरानी का शैन का ख्षय मूर्ख यहाँ पुर्शों का आना सक्त मना है कोई नहीं आ सकता स्पायो इसे बंदी बना लो मैं वेटिया अपसे इस महल करा जाओ वेटिया अपसे यह शैन का ख्षय नहीं है मनो हन्यन रश्टाए यह तो वही पर ही है जो मेरे सपने में आती है महराज आप अंदर मत जाएए अब यह मेरा महल आप यहां के राजा होंगे पर आप उस लड़की को नहीं दे जा सकते क्यों जो कोई भी उस पर हग जताएगा वो आदमी बुरी तरह से महरा जाएगा मैं ऐसी मानेताव पर विश्रास नहीं रखता महराज आप कृपया मेर कि जान खत्रे में मज डालिए अब कर दोस्त आपके सामराज के मुकुट में एक और नक जुड़ गया है हमारे पास आपके लिए एक बेट है विजय नगर समराज है आपके चर्णों में है आपको उत्सब बनाना चाहिए लेकिन आप एक आंच में बैठकर किस सोच में डुबे हुए है सेंगोटिया वो लड़की जो मेरी जीवन साथी बनेगी जो मेरे सपने में आती रही जो मेरे मन में बसी है जानते हो आज मैंने पहली बार उसे साक्षा देखा वो निर्त्य की परी है कल मैंने उसे विजय नगर के शैन कक्ष में देखा था पल के मूर्चे पंखो जैसी थी आखी पानी में तैटिख मश्लीयों जैसी धी शरीर उसका सुहाने रंग का बनाने वाले ने उसे बहुत पॉरसस से बनाया है अगर इतनी सुंदर है वो तो वो है कहा पता नहीप जपकते ही वो गव double घुःब हो गई in वक्ते ही गायब होने वाली वो कोई माया भी है क्या वो सिर्फ मेरे लिए बनी है उसे हर कीमत पर ढूड़ो और इस काम की जिम्मधारी मैं तुम्हें सौपता हूं मेरे दोस्त धूनोंगे ना उसका नाम क्या है उसके तो नाम में ही चान है चंद्रमुखी चंद्रमुखी खुबसूरत नाम है आज तक ऐसा कुछ नहीं है जो मैंने आपके लिए नहीं किया आप आराम से बैठी है और अपनी आखे बंग करके अपनी रानी के सपनों में खो जाये आखे खोलते ही वो चलता हूं मेरे दोस्त चंद्रमुखी की खोज में निकले सिंगोट्या को चंद्रमुखी तालाब में नहाते हुए दिखी चंद्रमुखी चंद्रमुखी जल्दी करो दीर हो रही है तर्द्रमुखी चलाम राजाई पहले मंदिर चलते हैं भगवान के दर्शन करेंगे फिर हम लोग घर जाएंगे जल्दोम जल्दोम कि अगर कुछ जादियों कर दो मेरे दोस्त, सिंग दोटिया, मेरा अभीर सिणापती, वाह क्या बात है, इस सुन्दर चान के टुकड़े को, अपने दोस के लिए तुम इसे ले ही आए, इसके बदले में, तुम्हें क्या ही नाम चाहिए, हीरे जवारा, तुम जो मांगो वो, या एक सामराज्य दे दू, क् तुम्हारी लिए तो मैं हस्ते हस्ते अपनी जान भी दे दूगा, मांगो मेरे दोस्त, आपके लिए जो चंद्रमुखी भेंट मिलाया हूँ, वही चाहिए, सिंगोटिया, यह क्या बखवास कर रहे हो, मैं इससे प्यार करता हूँ, इसे पहली नजर देखते ही, आपका मन मचल उठा था, इसकी बाह पकड़कर इससे लिपट कर इसे यहां तक लाने में मेरा रोम रोम काप उठा है, मुझे प्यार नहीं होगा क्या, मुझे में प्यार होगा, सिंगोटिया, मैंने अपनी तलवार का, दुश्मनों का सर काटने के लिए इस्तमाल किया, तुम मेरे परम मित्र हो, मैं तुम्हारी जान नहीं लेना चाहता, आज तक आपकी सुरक्षा के लिए उठी ये तलवार, कहीं आज आपके ही प्रान ना छीन ले, आपके लिए ये प्रान वार प्रान भी प्रान खाड़ा, कहीं है तलवार, कि आपके ही जाजने का लाम मित्र आपके लिए जापके लिए ऑाइंगा, मैं व्रान वार फूला हो जाजने व्री ट्रान उसने उसके शरीर के टुकड़े टुकड़े कर दिये और सेंगासन पर बैठ कर खुद को राजा खुशित कर दिया आज से यहां का राजा भी मैं हूँ और यहां का रक्षक भी मैं हूँ लगा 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 जो पहले वैट्या के अधीन थी उनको जबदस्ती सिंगोट्या ने अपने अधीन कर लिया देख लिया चंद्रमुखी तुम्हारी सुन्दर्ता के आगे हमारी कई सालों की दोस्ती पत्तों की तरह पिकर ग यह अन्याय है महाराज, आपने हमसे नहीं पूछा, जे हम आग मोदें किया चे, अगर पूछ लेते, तो हम कम में तरजीवी तो ठाकतो हूँ महाराज, चंद्रमुकी कहना चाहती है, कि एक बार अगर आप उनसे पूछ लेते, उनकी दिल में क्या है, तो आपका और आपके दोस्त का, ना जगडा होता ना आप उन्हें माती, तुम्हारे मन में? क्या है? विजे लगर सामराचिके, गुण शेकर के साथ हम दृत्ते करते और हम उसी से प्रेम ने करते हैं, मैं समझ गया, पीजे अटो, गुन शेकर से प्रेम, हाँ? हाँ महाराज, जब हम एक दूसरे में खोकर मृत्य करते हैं तब पूरा दर्बार हमें मंत्र मुक्त होकर देखता है दर्बार, नित्य और सबकी आँखें तुम दोनों पर हम केबल में नित्य नहीं, बल्कि उसके साथ पूरा पूरा जीवन मिताना चाहते हैं वो गुण शेकर बहुत भागे चलिए हैं, अमा के जड़े में आपे गुण शेकर के पास जाना है हाँ, अभी मिलवा देते हैं, तुम्हारे हाथ को उसके हाथ में धिलवा देते हैं, तुम दोनों की शादी करवा के तुम्हें आशिरवात देते हैं, ओकी वो अब तक जीवित है, इसलिए मैंने उसे एक भाग्यशाली आदिमी कहा था, अब से तुम और तुम्हारे नृत्य पर केवल मेरा अधिकार होगा अगर मैं वेटिया नहीं बनता और सिंगोटिया ही रहता, तो मेरे मन में कभी एक्छा नहीं जागती, मगर अब जो एक्छा जाग गई है, तो उसे पाने के लिए मैं कुछ भी कर सकता हूँ, तो चाहे वो किसी राजी की जमीन हो, या तुम जैसी मंत्र मुक्त कर देने वा जाए और वही हुआ, सिंगोटिया ने दासियों को आदेश दिया कि चंद्र मुखी को तुलहन बना कर लाया जाए। कि महाराज सम्रधी से भरपूर इस राज्य के कुल दिपक में तया राजा मधार रहे हैं वोश्यार। गुरू जी को प्रणाव, ये मेरे गुरू है, महा गुरू रुद्र। ये हमारी कुल देवी है, दुर्ग यमन। दरने की जरूरत नहीं है। युद्ध करते बक्त अगर हम सामने वाले दुश्मन के प्राण ना लें, तो वो हमारे प्राण ले सकता है। और जब एक के प्राण जाते हैं तब उसका पुरा परिभार भुकतता है। उसी पाप से प्रैश्शित करने के लिए ये पूजा रखिए। सिर्फ इतना ही नहीं। हमारी जो रानी बनने वाली है, मेरी चंद्र मुखी, सोचा आज उसको भी हमारी देवी के दर्शन करा ही दे। इसलिए तुम्हे लेकर आया। हमारी एक कुल देवी तुम्हारे मन को बदल देंगी मुझे विश्वास से। महाराज। बोलिये मंत्री जी। पड़ोसी राजी के राजकुमार आपसे मिलना चाहते हैं। कब मिलना है। आज उनका दूत आया था ये संदेशा लेकर कि राजकुमार आपसे कल सुबह मिलेगी। सिर्फ इतना ही नहीं। वह हमारी पज़ासे भी है साथ हमारा। जिस तरह दिव्या खुद को चंद्रमुखी समझने लगी है। उसी तरह पांडियन भी अपने आपको वेट्या समझने लगा है। पूरा महिना खराब जाएगा। लोग रावन होते हो बावन तिरपन था। उपर से बी बी यानि बहुत बड़ा बेवडा भी एक बार वो बीमार पड़ा तो डॉक्टर ने उसे ग्लुकोज नहीं दारु चड़ाया। अइसा खतरनाक कि अपनी गल्फ्रेंड की तरफ देखने वाले का सीर धर्ण से अलग कर देता। अरे वेट्टे या कि मौसी के बेटे का मुणनल था तो उसने चंद्रमुखी को नाशने बुलाया था। उसने मना कर दिया तो उस दिन जो दारु वो पीने वाला था वही उस पे छिड़क दी और जला कर गार दिया। वो गंदे नाले में खुला कर देवे तो वहां की मचलिया मर जावे। किलो के हिसाब से पुराया की है मैंने उसकी उसने चंद्रमुखी को जला के आत्मा बनाया। मुझे सुरज मुखी बना के परमात्मा के पास बेच देगा। हम तो यहां पर पूजा करने आये थे यह सब क्या हो रहा है। कि बेटा तू इस पूरे कांट का प्रोडिसर तू है बेटा मुख का चंद्र घिसने के चकर में तुने सब की जिन्दगी का लोवान जला डाला। बेटा तेरा ते कोई काव भी नहीं है कि तू वहां जाके चंद्रमुखी से पीचा शुडा सेके। कि तुम्हें लग रहा है कि तुम पांडियन को यहां लेकर आए नहीं बल्कि वो तुम सब को इधर लेकर आया है। यहां क्या क्या और कब होने वाला है यह सब उपर वाला जानता है। उपर वाला। इस वक्त यह पांडियन है या वेट्टेया बन गया। क्या फरक पड़ता है जो भी है जाके सीधा खुद को सिलेंडर कर देता हूँ। यह एसम्टीयेचे यहने कि सुच में तूपा है। इसको बाउंसर हुआ। इंगलिश नहीं आती तो हिंदी में सुन। मेरे भाई उस दिन जो वेट्टेया के लिए मैंने फेकम फाक की थी न। पता है वो सचबूश फेकम फाक ही थी। वेट्टेया एक नंबर का पंडित आदमी थी। सारी खूबसूरत लड़कियों को वो अपनी बहन समझता था। उसका दिल दिल नहीं था। उसका दिल दरिया था। और चंद्रमुकी के बारे में क्या बताओ तूंको। एक नंबर की लुच्ची लफंगी। अरे लोगों को चंद्रमुकी नाम से घिन आती थी। पताओ वो अपने घर में विदेशी लड़कों का कैवरे करवाती थी। जो नहीं नाश्ता था उसकी तोनों ठांगे कटवा देती थी। हां। एक बार उसने नोक्रानी से गुलाब जामुन मांगा। नोक्रानी दिमाग से पैदल थी। उसने गुलाब और जामुन अलग अलग दिया। और चंद्रमुकी ने उसे फासी दिया। सुना। अच्छा हुआ मेरा जनन थोड़ा लेट हुआ। अगर में वहां होता, तो उसके खरदन उडा देता। लेकिन अच्छा हुआ तुमने उसे जला डाला था। यह सब मैंने तुछ से पुछा। मैंने सोचा की पुछोगे तो पहले ही बता दिया। नेकल ले। यह सश मुझ वेट्टियाई है। अगया वे वटले में ता, मैं तो तेरी खटिया खड़ी और विस्तरा गुल करते गए। बज़ गया। यह जा रहा है। यहां पर आप रहा। इसको बोलते है एसजी केम ए असमान सकीरे और खजूर में आतके। एक बात पता है क्या। वेट्टेया ने तुमारी इतनी बुराई की कि उसके मुझ से खून निकल रहा था। लेकिन मैंने उसको बोला कि चंद्रमुकी एक नंबर की पंडिताईन आवरत थी। वेट्टेया एक नंबर का लुच्चा लफंगा था। दबुटेया, चल्थी लडगी को उठाता था। उनको घर पर लाता था। खुद पंगि बजाता था और उनसे क्याब्रे करवाता 2500 कर दाद। अगर मैं वहा हुता तो मैं उसकी पंगे चिनख में उसकी सारंगी बजा देता था। या। मैंने तुझसे सिर्फ एक ही सवाल पूछा, जितना पूछा जाया उतना बोला कर जो आगया आप मैं निकलता हूँ जो आगे विए एट अगे जाए अगे, जो आपको अगे चोट अनिया कोटी लिए आख क्या हुआ है अचानक कैसे की इया चुकर है इंक शुकर है बिल्को लाइन बग पर पांडियन ने आकर मुझे बचा लिया अमना पता नहीं क्या हो जाता है आप ठीक तो है ना माम्मा मुझे पाता है मामा कु मैंने मानने की कोशिश की मैं वहां पर बैठी थे उनको देख रही थी कि अचानक मुझे कुछ हुआ फिर क्या हुआ पताने नहीं कि तुमने कुछ नहीं कि यह घर बहुत पुराना है शायद कोई कील कमजोर पढ़ गई होगी नहीं उस दिन जब मंदिर जा रहे थे और मैं कार चला रही थी कि तब भी कुछ ऐसा ही हुआ था और मैं मंदिर नहीं जाकर कहीं और चली गए थी मामा उस दिन स्वामी जी ने गुलाल पर खड़े होने को गाता है तब भी मेरे साथ ऐसा ही कुछ हुआ था यह सब मेरे साथ क्यों रहा है मुझे नहीं बता है पर इस महल में जरूर कोई प् तुम में इस चंद्रमुखी की आत्मा आती है इस सब की वज़ा है यह घुंगरू की मालाग जो तुमने बैगा की है कही है इसकी असली वज़ा तुमने भले ही एक घुम्रू उसके गले से निकाल दिया है पर उसमें बसी चंद्रमुखी की आत्मा कभी निकाल नहीं पाऊगे जब जब इसकी शरीर में चंद्रमुखी आएगी वो पांडेयन को मारने की कोशिश करेगी जो इंसान हमारी पैमिली की मदद कर रहा है चंद्रमुखी उसे माना चाहती है कभी नहीं मैं ऐसा नहीं होने दूगी छोड़ो छोड़ो मुझे मैंने का छोड़ो मेरी बात सोनो चंद्रमुखी को मेरा शाही चाहिए ना और मैं मर गई तो अगर ऐसा हुआ पूजा रुख जाएगी उसे तो वहीं चाहिए बेटेयां को मारने तक चंद्रमुखी की आत्मा नहीं रुकेगी इस दुर्गाष्टमी को वह पांडियन को मार बेगी जिसे वह बेटेयां समझ रही है मुझे बचाना आता है खुदको तू बचाएगा तू बचाएगा कैसे बचाएगा मैं भी देखती हूँ तो कैसे बचेगा अचित को अचित को कि अधिक थे का इस पिट्रेश वह पिट्रेश वह पिए उस चलाद नगरापको देख ले तो जहनते हो क्या होगा तुटरा भी की कर वो अमठीब क्यों नहीं सुटें तो तैक ले दुटू मुझे फर्क ने बढ़ता है अब एक बल भी तुमसे दोधा तो मैं जान दे दूगा है हमाज रादि यहां से बाग जाएंगे यह दासी हमारी साहे दो करेंगे आपका उपका रहेगा जन्रमुखी अगर मैं पकड़ी गई तो बहले ही हमारे प्रांट चले जाएंगे मगर हम आपका नाम नहीं लेंगे महाराज यहीं आ रहे है आप दूनों चल्दी चलो निकलो यहां से महाराज हम आप ही के बारे में सोच रहे थे खिंतु आप खुद ही यहां चले आएंगे दुर्गा ओम धम दुर्गाए नमहा तुमने क्या कहा तुम हमारे बारे में सोच रहे थी हमें विश्वास ही नहीं हो रहा हमारा मन करता है कि आज हम अध्भूत कमाल हो गया हमें तुम्हारा उखार बहुत अच्छा लगा मुझे तो उम्मीद ही नहीं थी कि तुम मेरे लिए इतना सुन्दर नृत्य भी कर सकती हो बदले में मैं तुम्हें भी उपार देना चाहता हूँ कोई है क्या यह सब तुम्हारे लिए है चंद्रमुखी इन हीरे जवारातों में हमारी कोई रुची नहीं है महराज तुम्हें इन सब चीजों में कोई रुची नहीं है यह बात मैं बहुत अच्छे से जनता हूँ इसलिए मैं तुम्हारे लिए ऐसा तौफा लेकर आया हूँ जिसकी तुम्हें उम्मीद भी नहीं होगी उपहार लेकर आओ ये है वो पहार सिर्फ तुम्हारे लिए ये देखो हमारे महल में हमारी ही दासी हमारे खिलाफ जा रही इसलिए हमने इसकी गर्दन धर से अलग कर दी जो भी हमें चंद्रमुखी से दूर करने की कुशिश करेगा उसका तो यही हाल होगा ना चंद्रमुखी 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 आप जोगी के आप जो बहुत जाए तो यह तो यह क्या है अरे यह तो खूनि मेरे सिपाही भी न, कितने बेरहम है, हाँ, बेचारा गुणशेखर, अपने से जाधा सुन्दर लड़की से प्यार करने का यही हाल होता है गुणशेखर, अरे रे रे, बेचारा, रिद्ध करने के लिए, पैरों का ठीक होना तो जरूरी है न, तुम लोग उने पैर ही तोड जपकाए भिना, पूरा दरबार इने देखता था, आज मैं देखूंगा, चलो शुरू करो अपना नृत्या, जाए हुसे, पास्जाओ, पुर्षेखर, अब। तुम्हारे गुण शेखर का कून अलग और शेखर अलग कर दिया हाँ हाँ हुआ हाँ हाँ इस वक्त तुम्हें क्या लगा कि मैं तुम्हारी धोके बाजी समझ नहीं मेरे महल में अपने प्रेमी को लाकर छुपा कर रखा और मेरे साथ प्यार का नाटक कर रही थी मैं तुम्हारी हूं मुझे तुमसे प्रेम है मेरे साथ क्या मकारी का खेल खेल रही थी तू भी अपने प्रेमी के पास जा इसे चलाने के तयारी करो लगा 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 उसने चंदरमुखी को राख बना दिया इसलिए चंदरमुखी की आत्मा बदला लेने के लिए बेचैन है लिएक लगा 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 लीगा लगा लोगा वह बाकलों की तरह व्यवहार करने लगा उसने खुदको गुप्त गक्ष में बन कर लिया और फिर एक दिन सर्ब के काटने से उसकी मृद्यू हो गई उस कक्ष में उसकी आत्मा बंद थी तुमने अंजाने में उस कक्ष को खोड़ दिया कुछ साल पहले गंडा ने भी यही गलती की थी उसने चंदरमुखी की आत्मा को मुक्त कर दिया था अब वैट्या के सिंगासन पर बैठ कर तुमने एक और गलती कर दी पैट्या की आत्मा को आपने शरीर में आने का मौखा थी दुर्गाश्टमी को चंद्रमुखी अपना पतला देने आएगी गुन शेकर की प्रिज्यू का क्योंकि उस दिन भी दुर्गाश्टमी थी उसी दिन उसी समय पर चंद्रमुखी वेट्या का सिर्थर से अलग करेगी इसका मतलब जैसा गुरुजी ने बोला कि दुर्गाश्टमी वाले दिन दिव्या मेरा सर काटने वाली है सही कहा कल तुम दिव्या के शरीर में असली चंद्रमुखी को देखने वाले हो गुरुजी सत्रा साल पहले गंगा ने खुद को चंद्रमुखी समझ कर ऐसा तांड़ो मचाय था मानो पूरे गाउं में प्रले आ गया हो अब तो खुद चंद्रमुखी यह आ गई है पता नहीं कौन सी कयामत आएगी देवा तुभी बचा सकता है आ जाए मेरे शिकारी कुट्टों को लाया जाए कुट्टे कुट्टे आज मैं तुझे जिन्दा जला दूगी और उसे के साथ मेरा बदला पूरा होगा आजा लो चाओ आजाए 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 आए हाए आए मैं आए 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 हुआ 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 है हुआ हुआ है हुआ हुआ laugh हुआ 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 हुआbras प्रॉट प्रॉट प्रॉटगि हुत करना सुछा! थे कुछां में ये अुछा में मुचांद्यू लुटना यो प्रॉट टॉटा ये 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 मुटना थे विंग करते हैं कि आख यांग यांगान तु आख विक कार दिया घ्जे पंसे हम आना हुआ जानित, फिर दी, जानित, प्रिम्री सुलगा, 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 सद रमा जालू कि लड़ते हुए भी कुप चुरस लगती है चंद्रमुखी जब चंद्रमुखी अपने असरी रूप में आ जाएगी तब गुरुजी अपनी शक्तियों से एक पवित्र घेरा बनाएंगे तुम्हें लड़ते लड़ते उस पवित्र घेरे में पहुंचना होगा फिर वेट् तुम्हारे शरीर से निकाल देंगे तुम पहले जैसे हो जाओगे वेट्या की आग्मा तुम्हारे शरीर में नहीं रहेगी पर चंद्रमुखी के लिए तुम वेट्या ही रहोगे अगर चंद्रमुखी को पता चला के तुम वेट्या नहीं हो तो वो खुद को मार डालेगी अगनी लाओ यह अगनी लोग और चला दो इसे अपना बदला ले लो तेरा सर काटके मेरा बदला फूरा फूरा यह महल मेरा है यह सम्राज्य मेरा है हाँ हाहा हाँ हाँ जीए उस साधों ने अपने प्राणों की आहुति क्यों यह पेट्टे यहा ने चंद्र मुखी को जिन्दा चलाए था इसलिए उसकी आख्मा भटक रही थी महागुरु ने चंद्रमुखी की अस्थियों को उसके कक्ष में रख दिया था और वो भी अपनी मौत का बे सबी से इंतिजार कर रहे थे उन्हें मौत नहीं आई क्योंकि उन्हें श्राप था कि जब भी उन्हें मौत होगी वो चंद्रमुखी के हाथों होगी ये परिवार पुल्देवी की पुजा करें ताकि महागुरु श्राप से मुक्त हो जाए तुम्हारा यहां आना विधेली खित्था और देखो वही हुआ नियती से कोई नहीं जीत सकता